Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज के डेली कर्रेंट अफेयर्स की सीरीज में हम लोग देखेंगे 5 March 2023 के कर्रेंट अफेयर्स को, और वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो के एंड में 4 March 2023 के कर्रेंट अफेयर्स का हम लोग फटाफट से रिवीजन करेंगे, जो कि आपको सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम लाइक UPSC और पीसीएस के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो चलिए देखते हैं आज का कर्रेंट अफेयर्स। क्वेश्चन है पहला कि संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से किस देश में तिरासी दशमलव सात प्रतिशत संवर्धित यूरेनियम के कण पाए गए हैं? आंसर है इसका ऑप्शन बी, ईरान में। संयुक्त राष्ट्र के परमाणु प्रहरी की एक रिपोर्ट के अनुसार ईरान में एक परमाणु प्रतिष्ठान में लगभग चौरासी प्रतिशत यानी कि तिरासी दशमलव सात प्रतिशत जो कि लगभग चौरासी प्रतिशत की शुद्धता के संवर्धित यूरेनियम कण पाए गए हैं, जो परमाणु अस्त्रों में प्रयोग होने वाली मात्रा के बहुत करीब है। महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 में सर्वाधिक विकेट लेने वाली खिलाड़ी कौन बनी? आंसर है इसका ऑप्शन ए, शबनिम इस्माइल। महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 में सर्वाधिक विकेट लेने वाली खिलाड़ी साउथ अफ्रीका की शबनिम इस्माइल है। शबनिम टी ट्वेंटी विश्व कप के बत्तीसवें मैच में 43 विकेट अपने नाम किए हैं। नासा ने हाल ही में किस महिला को पहली बार एजेंसी की विज्ञान प्रमुख नियुक्त किया है? आंसर है ऑप्शन सी, निकोला फॉक्स को। सौर विज्ञान निकोला फॉक्स को नासा ने एजेंसी के साइंस चीफ के रूप में नियुक्त किया है। ऑस्ट्रेलिया ने कितनी बार महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब जीता? आंसर है ऑप्शन ए, छह बार। ऑस्ट्रेलिया ने छठी बार महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अपने नाम कर लिया है। केपटाउन के न्यूलैंड में खेले गए फाइनल में उसने मेजबान दक्षिण अफ्रीका को 19 रनों से हराकर यह ट्रॉफी छठी बार अपने नाम किया। ऑस्ट्रेलियाई टीम इससे पहले 2010, 2012, 14, 18 और 20 में चैंपियन बन चुकी है। हाल ही में कहाँ मंदिरों में अनुष्ठान कार्यों को पूरा करने के लिए रोबोटिक हाथी का उपयोग शुरू किया है? आंसर है ऑप्शन डी, केरल में। केरल के त्रिशूर जिले के इरिंजादपिल्ली श्री कृष्ण मंदिर में जीवित हाथी के जगह रोबोट हाथी को उपयोग में लाया जा रहा है। ये पेटा इंडिया के माध्यम से अपनाया गया है। पेटा इंडिया के तहत इस मंदिर में अनुष्ठान के दौरान हाथियों के भव्य प्रदर्शन के खिलाफ रोबोटिक हाथी लाया गया है।
निम्नलिखित में से किसने नई दिल्ली में आयोजित विश्व पुस्तक मेला 2023 में India's vaccine growth story from cowpox to vaccine Maitri पुस्तक का विमोचन किया? आंसर है option C, doctor Mansukh Mandaviya. केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने दिल्ली के प्रगति मैदान में आयोजित विश्व पुस्तक मेला 2023 में India's vaccine growth story from cowpox to vaccine Maitri पुस्तक का विमोचन किया। इस पुस्तक को सज्जन सिंह यादव द्वारा लिखी गई है। यह पुस्तक कोविड 19 टीकों के विकास, उत्पादन और वितरण में भारत की प्रभावशाली उपलब्धि को विस्तार से बताती है। विश्व के पहले 200 मीटर लंबे बैम्बू क्रैश बैरियर बाहुबली कहाँ स्थापित किया गया है? आंसर है ऑप्शन बी, महाराष्ट्र के विदर्भ के वानी वरोरा राजमार्ग में। विश्व के पहले 200 मीटर लंबे बैम्बू क्रैश बैरियर के विकास के साथ आत्मनिर्भर भारत अर्जित करने की दिशा में एक असाधारण उपलब्धि हासिल की है, जिसे महाराष्ट्र के विदर्भ के वानी वरोरा राजमार्ग में स्थापित किया गया। इस बैम्बू क्रैश बैरियर को बाहुबली नाम दिया गया है। इसमें लगने वाला बांस बम्बूसा बालकोआ प्रजाति का है। अटलांटिक संधि संगठन नाटो में शामिल होने वाला उनतीसवां देश कौन है? आंसर है ऑप्शन ए, फिनलैंड। फिनलैंड की संसद ने देश को नाटो में शामिल होने की अनुमति देने वाले कानून को स्वीकृति दी है। नाटो के 28 सदस्यों ने अब फिनलैंड की सदस्यता की पुष्टि की है, लेकिन हंगरी और तुर्की ने इसकी सहमति नहीं दी है। हाल ही में किसे भारतीय पुरुष हॉकी टीम का नया कोच बनाया गया है? आंसर है ऑप्शन सी, क्रेग फुल्टन को। दक्षिण अफ्रीका के क्रेग फुल्टन को भारतीय पुरुष हॉकी टीम का नया कोच बनाया गया है। 2023 पुरुष हॉकी विश्व कप के बाद भारतीय टीम के मुख्य कोच ग्राहम रीड ने पद से इस्तीफा दे दिया था। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन सी, 4 मार्च को। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस प्रतिवर्ष 4 मार्च को मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य सभी पहलू में लोगों की सुरक्षा सुनिश्चित करने और सुरक्षित कामकाजी माहौल को बढ़ावा देना है। त्रिपुरा विधानसभा चुनाव 2023 में किस पार्टी को सबसे अधिक सीटें मिली है?
आंसर है ऑप्शन ए, भारतीय जनता पार्टी को। त्रिपुरा की 60 सीटों वाली विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी ने 32 सीटों पर विजय घोषित किया। हाल ही में किसे सीमा सशस्त्र बल का नया डीजी नियुक्त किया गया है? आंसर है ऑप्शन सी, रश्मि शुक्ला को। वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी रश्मि शुक्ला को सीमा सशस्त्र बल का नया डीजी नियुक्त किया गया है। रश्मि शुक्ला 1988 बैच की महाराष्ट्र कैडर की आईपीएस अधिकारी है। विश्व मोटापा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन डी, 4 मार्च को। हर साल 4 मार्च को विश्व मोटापा दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2023 का विश्व मोटापा मोटापा दिवस का जो विषय है वो है बदलते परिप्रेक्ष्य, चलो मोटापा के बारे में चर्चा करते हैं। तो चलिए अब 4 मार्च 2023 के करंट अफेयर्स का रिवीजन करते हैं। विश्व वन्य जीव दिवस वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा 3 मार्च को। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने 3 मार्च 2023 को कहा सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन किया? तो भोपाल, मध्य प्रदेश में। कॉकलियर इम्प्लांट योजना के तहत कितने साल तक के बच्चों का निःशुल्क ऑपरेशन किया जाता है? तो 5 वर्ष से कम उम्र के। प्रत्येक साल की किस तिथि को विश्व श्रवण दिवस वर्ल्ड हियरिंग डे मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 3 मार्च को। विश्व श्रवण दिवस 2023 का जो थीम रहा वो रहा ear and hearing care for all, सभी के लिए कान और श्रवण देखभाल। महामहिम श्री बोला अहमद टिनुबू निम्नलिखित में से किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए? तो नाइजीरिया के। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय की पहल Dhara ode to Indian knowledge systems है? तो ये है संस्कृति मंत्रालय की। जल शक्ति अभियान कैच द रेन 2023 निम्नलिखित में से किस थीम के साथ मनाया जाएगा? तो पीने के पानी के लिए स्रोत की स्थिरता के साथ। किस नोबेल पुरस्कार विजेता को बेलारूस में गलत तरीके से पैसा लाने और विरोध प्रदर्शन की वित्तीय मदद देने के आरोप में 10 साल की सजा सुनाई गई है? तो यह है एलेस बियालियात्स्की को। हाल ही में किसे पेन अमेरिका ने अंतर्राष्ट्रीय साहित्य में ख्याति के लिए 2023 का नाबोकोव अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो विनोद कुमार शुक्ल को। 4 मार्च 2023 किसके द्वारा Yuva Utsav India at the rate twenty का शुभारंभ किया गया? तो यह है सूचना एवं प्रसारण मंत्री श्री अनुराग सिंह ठाकुर के द्वारा। तो ये थे आज के करंट अफेयर्स। आई होप कि आप सबों को ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो हमेशा की तरह लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको सबसे पहले सबसे सटीक डेली करंट अफेयर्स की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।